हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना। तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए दो रुपये का Penny Stock, राइट। दो रुपये का अभी ट्रेड कर रहा है, एक मीडिया से रिलेटेड कंपनी है और स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है, राइट। और अभी करंट बेस्ट प्राइस में मिल रहा है, शायद बाद में मौका ना मिले आपको बाय करने का, तो डेफिनेटली आप एक बार चेकआउट कर सकते हो ये कंपनी को। और दोस्तों इस वीडियो को अगर आप अंत तक देख के जाते हो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। सीखने को क्या मिलेगा, देखिए दोस्तों मैं शेयर करूँगा कि मैं कैसे Penny Stock सिलेक्शन करता हूँ, ठीक है। तो वो तरीका शेयर करूँगा कि मैं कैसे चूज़ करता हूँ Penny Stock लॉन्ग टर्म के लिए। तो डेफिनेटली वो स्ट्रैटेजी आज इस वीडियो के माध्यम से रिवील होने वाली है। पार्ट वन ये है। और दोस्तों पार्ट टू देखने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत क्या करनी पड़ेगी, एक छोटा सा काम करना है, ठीक है। काम ये करना है कि इस वीडियो को शेयर कर देना आपको फेसबुक में, ट्विटर में, व्हाट्सएप में, जहां आप कर सकते हो। करने के बाद आपको एक सिंपल काम और करना है, हमारा इंस्टाग्राम चैनल है वी आर स्टॉक्स करके, वहाँ हमें टैग कर देना है स्क्रीनशॉट कि आपने वीडियो को शेयर कर दिया है। और शेयर करने के बाद जो व्यक्ति शेयर करेंगे, क्योंकि देखो दोस्तों जो व्यक्ति जेन्युइन तरीके से शेयर करेंगे उनको मैं हर संडे एक क्लास होती है हमारी, ठीक है, वो क्लास अभी तो मैं लाइव नहीं कर रहा हूँ, पर बहुत जल्द मैं सोच रहा हूँ उसको जूम मीटिंग में कन्वर्ट कर दूँ, ठीक है। तो जूम मीटिंग में कन्वर्ट होने के बाद डेफिनेटली आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। आप डेफिनेटली पर्सनल क्वेश्चन पूछ सकते हो, लेकिन अभी मैं उसको प्राइवेट ही रख रहा हूँ क्लास को, ठीक है। तो वो जो पार्ट टू होगा इस वीडियो का, वो वहाँ पर मैं अपलोड कर दूँगा, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हो कि मैं पार्ट टू कैसे सेलेक्ट करता हूँ Penny Stock को, ठीक है। पार्ट वन में टेक्निकल होता है, पार्ट टू में होता है फंडामेंटल। तो दोनों को मिक्स करके हम एक स्ट्रैटेजी बनाते हैं। वो स्ट्रैटेजी जानने के लिए आपको इस वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, तो शेयर कर दो, किसी चीज़ का वेट कर रहे हो फिर, ठीक है भाई। तो दोस्तों जिस दो रुपये के Penny Stock की मैं बात कर रहा हूँ उस स्टॉक का नाम है संभव मीडिया लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, संभव मीडिया लिमिटेड एक ऐसी कंपनी है जो बेसिकली आप बोल सकते हो वेब पोर्टल की तरह काम करती है, राइट। एनएससी बीएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी है, एक एंटरटेनमेंट कंपनी आप बोल सकते हो मीडिया से रिलेटेड, ठीक है। मार्केट कैप कंपनी का ठीक ठाक है, उनतालीस करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। करंट प्राइस चला दो रुपये के आसपास और स्टॉक ने तीन रुपये का हाई लगाया था और डेढ़ रुपये के आसपास का लो है, ठीक है। अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में अभी आपको मिल रहा है, राइट। सस्ते में क्यों मिल रहा है अपने बुक से दोस्तों, बहुत सिंपल है। कंपनी के जो प्रॉफिट है वो कंपनी लगातार प्रॉफिट तो दे रही है, लेकिन कभी कभार लॉस भी होता है, ठीक है। तो इसी वजह से आपको काफ़ी सस्ते में मिल रहा है, ठीक है। और कंपनी में क्या बढ़िया देख लेते हैं हम दोस्तों। वो स्ट्रेटजी शेयर करने से पहले मैं शेयर कर देना चाहता हूँ कंपनी के बारे में थोड़ा और कि कंपनी के पी एंड एल कैसे है, ताकि आपको थोड़ा समझ आया कि आपको स्टॉक को बाय करना है नहीं करना है, क्योंकि अंत में आपको डिसाइड करना है कि आपको इन्वेस्टमेंट करनी है स्टॉक में नहीं करनी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, जैसे मैंने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा है, कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रही है और कंपनी आपको लगातार प्रॉफिट दे रही है, तब भी आपको डिविडेंड नहीं मिल रहा है। इसका कारण दोस्तों ये होता है कि जो डिविडेंड होता है कंपनी वो डिविडेंड को यूज़ कर रही है कंपनी के लॉन्ग टर्म ग्रोथ में, जो काफ़ी बढ़िया होता है, ठीक है। तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया कंपनी का जो मेनली काम है मीडिया से रिलेटेड है, लेकिन ये ऑनलाइन मीडिया आप बोल सकते हो, ठीक है।
बात करते हैं कि कंपनी के रिजल्ट्स की, तो दोस्तों लेके चलता हूँ क्वार्टरली रिजल्ट्स। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स आप देख सकते हो स्क्रीन में। कंपनी की सेल्स ठीक ठाक है, ग्यारह करोड़ के आसपास की सेल्स है, ठीक है। अगर बात करते हैं नेट इनकम की, दोस्तों आप देख सकते हो नेट इनकम आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है। कभी तीस लाख का प्रॉफिट होता है, कभी इक्यावन लाख का प्रॉफिट होता है। तो ठीक ठाक कंपनी एटलीस्ट बुक्स में कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे रही है, इसलिए आप दो रुपये के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि इससे सेल्स से लगातार कम कमी आ रही है, गिरावट आ रही है, इसी वजह से दो रुपये के आसपास आज ये ट्रेड कर रही है। लेकिन ठीक है, कंपनी कम से कम कम से कम प्रॉफिट तो दे रही है, लाइव है, मतलब अलाइव तो है, ठीक है। बहुत सारी कंपनी की तरह थोड़ा कि लॉस मेकिंग कंपनी है, लोन कर्जा भर भर के कर्जा है कंपनियों में, ठीक है। तो अगर बात करते हैं कंपनी का नेट इनकम की ईयर ऑन ईयर बेसिस में, तो दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन में मैंने खोल रखी है नेट इनकम, नेट सेल्स खोल रखी है। नेट सेल्स कंपनी की लगातार बढ़ रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस में। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो दोस्तों देख सकते हो स्क्रीन में नेट प्रॉफिट थोड़ा सा डाउन आया है एफ आई ट्वेंटी में। ये ये आपके मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से कोविड की वजह से आया होगा, ठीक है, और कुछ रीज़न मुझे नज़र नहीं आते। बाकी नेट प्रॉफिट ठीक ठाक है कंपनी का, कभी चार करोड़ का, कभी ढाई करोड़ का, कभी तीन करोड़ का, ठीक है। तो ठीक है, मतलब इतना अच्छा भी नहीं कि हम बोले कि भैया बहुत लाजवाब है, लाजवाब तो नहीं है, ठीक है। अगर बैलेंस शीट की बात करता हूँ तो रिजर्व आप देख सकते हो कंपनी का चौंसठ करोड़ के आसपास का है, ठीक है। दो हज़ार सोलह के आसपास इकतालीस करोड़ के आसपास था, अब अभी चौंसठ करोड़ के आसपास चल रहा है, बढ़िया है। अगर बात करता हूँ इसका लोन्स की, तो लोन्स दो सौ सिक्स तो मात्र चौदह करोड़ के आसपास का लोन है, जो अभी के अभी दे के ये डेट फ्री बन सकती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर बात करते हैं कैश फ्लो की, तो कंपनी के पास नेगेटिव कैश फ्लो है माइनस डेढ़ करोड़ के आसपास का, ठीक है। बात करते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो आप देख सकते हो कंपनी के पास ऑलमोस्ट सिक्सटी थ्री परसेंट जो होल्डिंग है प्रमोटर की होल्डिंग है। मतलब प्रमोटर को उम्मीद है अभी भी कि स्टॉक फ्यूचर में कुछ कर सकता है, इसलिए उन्होंने अपनी होल्डिंग बेची नहीं है। पहली बात तो बहुत क्लियर है। और तो सबसे बड़ा दूसरा रीजन है दोस्तों पब्लिक की होल्डिंग देखिए दोस्तों मात्र थर्टी सिक्स परसेंट है, ठीक है। और सबसे बड़ा कारण दोस्तों स्टॉक को बाय करने का ये बन सकता है कि भैया प्रमोटर का अभी भी विश्वास है स्टॉक के में के प्राइस में। दो रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से दस रुपये पंद्रह रुपये के आसपास से गिरा है और प्रमोटर ने एक रुपये की होल्डिंग नहीं बेची है। तो बहुत क्लियर है कि उनका विजन बहुत क्लियर है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए पैसा होल्ड करा हुआ बेट लगा रहे हैं, ठीक है। तो भाई अगर प्रमोटर का विश्वास है तो हमें उस विश्वास को पैसा लगाना चाहिए, ठीक है। अब वो विश्वास हमें कहाँ से मिला है? दूसरा सबसे बड़ा कारण है स्टॉक को बाय करने का वह टेक्निकल, जिस तरीके से मैं स्टॉक को सिलेक्ट करता हूँ तो प्रॉफिट के हिसाब से कंपनी ठीक ठाक है, इतनी अच्छी नहीं है, दस में से पाँच अंक देना चाहूँगा, लेकिन टेक्निकल के हिसाब से मुझे कंपनी काफ़ी पसंद आ रही है, ठीक है। चार्ट के हिसाब से जिस तरीके से मैं स्टॉक को सिलेक्शन करता हूँ Penny Stock को, वो तरीका क्या है देख लो अब आप। दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में स्टॉक का चार्ट अब है, संभाव का मैंने ऐसी दोनों में लिस्टेड कंपनी आज ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के आसपास अब तक स्टॉक है। इवन इस पर ट्रेडिंग हो रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बाय सेल्स में हो सकता है, ठीक है। वॉल्यूम थोड़ा कम होगा तो ध्यानपूर्वक आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। दोस्तों देखिए मैं आपको तरीका बताता हूँ। अगर आप इसका मैक्स चार्ट देखोगे तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में मैक्स चार्ट खुल खुल रहा है अभी, ठीक है। तो अगर आप मैक्स चार्ट को ध्यान से देखोगे तो दोस्तों देख सकते हो मैक्स चार्ट में स्टॉक ने जो दस रुपये और पंद्रह रुपये का हाई लगाया है, ठीक है, लगातार स्टॉक पंद्रह रुपये का हाई लगा के नीचे गिर रहा है। अब पंद्रह रुपये हाई लगाने के बाद हमें देखना है स्टॉक का छोटा चार्ट। तो दोस्तों मैंने खोला का स्टॉक का छोटा चार्ट, पाँच साल का चार्ट है आपका स्क्रीन में। आपको करना क्या है, जब भी कोई स्टॉक लगातार नीचे गिरता है ऊपर हाई बना के ना, तो आप उसको ये देखा करो कि वो स्टॉक अपना ना लास्ट ईयर का लास्ट ईयर का हाई जब भी ब्रेक करे स्टॉक को आप पकड़ सकते हो। ये एक टेक्निकल बाउंस और टेक्निकल सपोर्ट आप बोल सकते हो, ठीक है। मतलब क्या, मैंने क्या बताया, मैंने ना, मैंने आपको सीधा बोला ना आपको डेली चार्ट देखना है ना आपको मंथली चार्ट देखना है, आपको देखना है ईयरली चार्ट, एक साल का चार्ट देखना है। जब भी स्टॉक एक साल के चार्ट का हाई ब्रेक करे, स्टॉक को आप आंखें बंद करके बाय कर लो। मोस्टली केसेस मैंने देखा है कि वो आपको आराम से 50 से 100% की रिटर्न दे के चले जाता है अगर वो Penny Stock है, ठीक है। 50 तो आराम से आ जाता है अगर उसने अपना लास्ट ईयर का हाई ब्रेक कर दिया हो। अगर स्टॉक में अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक ने ऑलमोस्ट 2018 से आपको चार्ट दिख रहा है, हाई लगाया 2018 में पीक लगाया है, 2018 में तो हाई इसने ब्रेक नहीं किया अपना, ठीक है। आप खुद चेक कर लेना, आपको मिल जाएगा जीरोधा में ढंग से, इसमें तो आपको शायद ना दिखेगा। 2019 में स्टॉक ने अपना हाई ब्रेक नहीं किया, देख लो आप। 2020 में स्टॉक ने हाई बनाया था, देख सकते हो ये रहा, ये कहीं हाईएस्ट का दो रुपये कितना, एक सेकंड देख लेते हैं, तीन रुपये साठ पैसे के आसपास मेरे ख्याल से, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, ठीक है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक सेकेंड है। तो दोस्तों आप देख सकते हो दो रुपये पच्चीस पैसे के आसपास दो हज़ार दो हज़ार बीस के आसपास स्टॉक ने हाई बनाया था, ठीक है। यही हाई के आसपास स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो जैसे हाई ब्रेक होगा। तो दो रुपये तीस पैसे का हाई स्टॉक ने लास्ट ईयर ब्रेक कर दिया, लास्ट ईयर मतलब इसी साल 2021 में फैब के महीने, मार्च के महीने में ब्रेक कर दिया है, ठीक है। तो भाई हम स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। स्ट्रैटेजी क्या है, बहुत सिंपल है, जब भी कोई स्टॉक ऊपर से गिर रहा हो और उसने अपना ईयरली बेसिस का हाई ब्रेक कर दिया हो, 2018 में स्टॉक ने नहीं किया था, 2019 में नहीं किया था, 2020 का हाई अगर आप मार्क करोगे तो दो पच्चीस, दो रुपये पच्चीस पैसे या ढाई रुपये के आसपास निकल के आता है, और 2021 में उसने उसका हाई ब्रेक कर दिया, ठीक है, ब्रेक भी नहीं किया, इवन क्लोज भी किया उसके ऊपर। अगर आप जीरोधा का चार्ट देखोगे आपको वहाँ पर दिख जाएगा पूरा का पूरा। तो यही प्राइस है स्टॉक को बाय करने का, दो रुपये पच्चीस पैसे, दो रुपये तीस पैसे के आसपास। अगर बात करते हैं स्टॉक के स्टॉप लॉस का, तो स्टॉप लॉस को लेके चलता हूँ आपको चार्ट की तरफ, ठीक है, वहाँ पर आपको बहुत क्लियर दिखेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ आ गई होगी स्ट्रेटजी। अगर समझ नहीं आए तो दोबारा देख सकते हो, चार्ट मैंने खोला हुआ स्टॉक का, ठीक है, संभव मीडिया का चार्ट है। आप देख सकते हो दोस्तों 2020 का मैंने हाई पूरा लगा रखा, डेली चार्ट खुला हुआ है, ये 2020 है पूरा, ठीक है, 2020 है पूरा, आप देख सकते हो स्क्रीन में, ठीक है, 2020 का चार्ट है पूरा का पूरा ये स्क्रीन में आपके सामने। अगर आप ध्यान से देखोगे इसका हाई, ठीक है, ये देख सकते हो ये 2020 है पूरा, इसका हाई मैंने मार्क कर रखा ये रहा, ठीक है, इसका हाई देख सकते हो दोस्तों ये रहा, ये ब्रेक हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यही आपको करना है, अगर आप चाहो तो थोड़ा यहाँ पर सेफ गेम खेल सकते हो, जब ये ब्रेक करे हाई और उसके ऊपर क्लोज कर दे तो आप स्टॉक को बाय करके चल सकती हो, ठीक है। यहाँ पर लेकिन मैं चल रहा हूँ स्टॉक को मांग के चल रहा हूँ कि ये डेफिनेटली उस पर ऊपर जा सकता है, ठीक है। इसने ब्रेक कर दिया, ठीक है, ब्रेक कर दिया तो हम स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। लेकिन अगर आपको हॉर्स शेप खेलना है तो देखिए देखिए दोस्तों इस स्टॉक ने तो ब्रेक तो किया लेकिन इसके ऊपर क्लोज नहीं कर पाया, डेली कैंडल खोला हुआ है मैंने, ठीक है। अगर ये क्लोज कर देता मंथली कैंडल में तो उसने कर दिया है लेकिन डेली में नहीं कर पाया था ये, ठीक है। तो मंथली में तो उसने कर दिया लेकिन डेली में नहीं कर पाया, ठीक है। मंथली में भी करा लेकिन नीचे क्लोज करा है। अगर आप ध्यान से देखोगे मंथली चार्ट तो आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों आप चाहो तो इसको बाय करके चल सकते हो इसी हाई के आसपास, लेकिन दोस्तों देखिए ये हाई तो काफ़ी ऊपर है, ये स्टॉक अभी भी आपको काफ़ी नीचे लेवल में मिल रहा है, हाई के नीचे मिल रहा है, ठीक है। तो भाई हमें और नीचे मिल रहा, सोने में सुहागा हो गया, ठीक है। ये तीन रुपये के आसपास हमें उस समय हाई इसने ब्रेक किया था और हमें अभी मिल रहा है मात्र दो रुपये के आसपास, ठीक है। ये देख सकते हो ये रहा, ये तीन रुपये का हाई था, ये जो आप हाई देख रहे हो तीन रुपये का है, ठीक है। हमें मिल रहा है अभी दो रुपये के आसपास। तो भैया दो रुपये के आसपास स्टॉक को आंखें बंद करके बाय कर लो और आपको स्टॉपलॉस लगाना है। ये लास्ट स्विंग जो दिख रहे हैं ना आपको, ये आपके स्टॉपलॉस होने चाहिए। ये लास्ट स्विंग एक रुपये पंद्रह पैसे का स्टॉपलॉस है मतलब, ठीक है, एक रुपये का स्टॉपलॉस होगा और आप वेट कर सकते हो चार रुपये और छः रुपये के टारगेट के लिए स्टॉक में। अब आपको वेट क्यों करना है, स्टॉक मुझे क्यों लगता है ऊपर जाएगा? दोस्तों देखिए एक तो तरीका बता दिया कि साल का हाई अपना ब्रेक करते स्टॉक का बाय करके चल सकते हो, टेक्निकल बाउंस वहाँ से देखने को मिल सकता है। दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा रीजन दोस्तों ये देख सकते हो दोस्तों, ये स्टॉक एक सपोर्ट लेके एक लोअर लोअर लोस का नहीं लोअर हाइस का पैटर्न बना रहा है, ठीक है। आज एक तो लो लो वन एल वन ये रहा, एल टू ये रहा और ये एल थ्री बना रहा है, ठीक है, एल थ्री बना रहा है, तभी मैं कह रहा हूँ स्टॉक का बाय करके चल सकते हो। दोस्तों ये देखो, ये भी यहाँ अगर मिलाओगे डेफिनेटली ये इसको टेस्ट करने जाएगा ऊपर, तो यहीं आपको यहाँ पर हथौड़ा मारना है, इसी प्राइस में स्टॉक को बाय करके होल्ड कर सकते हो। मात्र एक रुपये का स्टॉप लॉस पक्का लगा लेना भाई, ठीक है। यहाँ पर रिस्क जो हमारा है, अगर आप हज़ार क्वान्टिटी दो हज़ार क्वान्टिटी बाय करते हो तो आपको पता है आपका जो रिस्क कैपिटल है वो आपका फिफ्टी परसेंट कैपिटल पूरी की पूरी जीरो हो सकती है, फिफ्टी परसेंट का स्टॉप लॉस है और टारगेट हमारा एटलीस्ट यहाँ पर सौ परसेंट और डेढ़ सौ परसेंट का हो सकता है। तो भाई इसलिए मैंने बोला हज़ार पाँच सौ क्वान्टिटी लगा के भूल जाओ। अगर आपको ज़्यादा आपकी मनी मैनेजमेंट ज़्यादा है आपका, अगर आपकी कैपिटल बहुत बड़ी है तो आप बड़ा पैसा लगा के भूल सकते हो, लेकिन अपना रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट को फॉलो कर लेना। जो दो परसेंट का रूल है ना, दो परसेंट चार परसेंट का जो भी आपका जो भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो, ठीक है, दो परसेंट ही फॉलो करना उसे तो, ठीक है। दो परसेंट मतलब जो भी आपकी कैपिटल है उसका दो परसेंट हिस्सा आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके भूल सकते हो। और एक रुपये बीस पैसे के नीचे का स्टॉक पक्का लगा लेना। और मुझे लगता है ये डेफिनेटली इसको टेस्ट करेगा, ये चार रुपये के आसपास निकल के आता है और अच्छा अभी चार रुपये के ऊपर क्लोज कर देगा तो डेफिनेटली आपको पाँच या छः रुपये के टारगेट भी दिखा देगा, ठीक है भाई। तो भाई आशा करता हूँ आपको समझ आ गई स्ट्रैटेजी जो मैं आपको बताना चाहता था। आशा करता हूँ मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाया होगा, समझाया नहीं है तो नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली उत्तर मिल जाएगा या नेक्स्ट वीडियो द्वारा समझा दूंगा, ठीक है। और वीडियो को शेयर कर देना अगर आपको पार्टिसिपेट करना है उस वाले वीडियो में, मतलब हमारी क्लासेस में पार्टिसिपेट करना है अगर, तो अभी कभी शेयर कर दो। चलो बाय बाय।